दोस्तों, ऐसा क्यों होता है कि आपकी हज़ार कोशिशों के बावजूद आपका ट्विन फ्लेम आपकी किसी भी बात से कन्विंस नहीं हो पाता या हो पाती, और आपको चाहे कितना ही भरोसा क्यों ना आपकी बात पे कि यार ये जो मैं कह रहा हूँ या कह रही हूँ ये हंड्रेड परसेंट टोटली करेक्ट है, लेकिन सब कुछ ट्राई करने के बाद भी उनको आपकी किसी बात पे यकीन नहीं होता। ऐसा इसलिए होता है दोस्तों क्योंकि अगर आप वाकई में सही होते हो और आपको मालूम है आप क्या कह रहे हो और आप क्यों कह रहे हो, तो आपको किसी को भी कन्विंस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ट्विन फ्लेम जर्नी का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट लेसन यही है कि Twinflames should stop trying to convince other people about their beliefs, opinions and their truths. अगर आप अपने पे भरोसा करते हो तो आपको किसी को भी कुछ भी प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है कि आज की डेट में वो आपकी बात ना मानते हो, उनको लगता हो कि नहीं ये जो भी कह रहा है या कह रही है बकवास है, ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन सही समय आने पे उनकी आंखें खुलेंगी और उनको भी उस बात का पता चलेगा। जिस तरीके से सूरज और चांद एक ऐसी सच्चाई है जिसको कोई झुकला नहीं सकता, कोई बदल नहीं सकता, और उसके लिए आपको किसी को प्रूफ नहीं देने की ज़रूरत, किसी को कन्विंस नहीं करना पड़ता, उसी तरीके से ट्विन फ्लेम जर्नी, ये जो असेंशन जर्नी Twinflames की है, ये भी उतनी ही ज़्यादा सच्ची है और इसको आपको किसी को प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ इसके अंदर से गुजरना है ताकि आपको अपना यूनियन मिले, क्योंकि ट्विन फ्लेम मिरर उसी को मिलता है जो खुद ट्विन फ्लेम होता है। सही शीशा, सही आईना आप तभी देख पाओगे जब आप खुद को देखने की शक्ति और हिम्मत रख सकोगे। इसलिए दोस्तों इनर वर्क करना बहुत ज़रूरी है। अपने आप को हील कीजिए, थेरेपी कीजिए, जो भी कीजिए, लेकिन सही तरीके का इनर वर्क कीजिए ताकि आप उस जोन से निकल जाएं जहाँ पे आपको हर छोटी-छोटी बातों के लिए लोगों को कन्विंस करना पड़ता है, ख़ास तौर से उन्हें जिनसे आप सबसे ज़्यादा चाहते हैं कि यह आपकी बात में हाँ ही भरें, हाँ में हाँ कहें, पर वो नहीं कहते। ये अकेले चलने का रास्ता है दोस्तों, कोई साथ ना हो तब भी। तुम ही एकला चलो, एकला चलो, एकला चलो रे, बाकी रास्ते में मुसाफिर तो मिलते ही रहते हैं। Thank you for watching. One love and peace out and जय श्री राम।